दोस्तों, अगर आपके पास तकाई कंपनी का Led TV है, अगर दोस्तों आप उसे Online अपग्रेड नहीं कर पा रहे हैं तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको तकाई के इस Led TV को Online अपग्रेड करने का तरीका बताऊंगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये जो टीवी है फोर्टी इंच का है। तो आपको दोस्तों क्या करना है कि टीवी का रिमोट लेना है और सबसे पहले आपको ये जो सेटिंग वाला बटन है, आपको सेटिंग वाला बटन प्रेस करके आपको डायरेक्ट सेटिंग में चले जाना है। आपको इस प्रकार से जो इंटरफेस है देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, तो आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ network, time, common, account, system info लिखा हुआ है। तो आपको सबसे पहले आपको अपने इस टीवी को मोबाइल के इंटरनेट से कनेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको इंटरनेट से कनेक्ट करने के बाद आपको सिस्टम इन्फो पर जाना है। जब आप सिस्टम इन्फो पर जाएंगे आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको नीचे की तरफ फिल्म वेयर वर्जन जहाँ लिखा हुआ है आपको दोस्तों यहाँ आना है इस प्रकार से। और आपको यहाँ आने के बाद रिमोट का जो ओके बटन है टीवी का, आपको दोस्तों इसे पाँच बार प्रेस करना है। तो आपको टीवी रिमोट से जो ओके बटन है पाँच बार प्रेस करना है। आपका ये जो टीवी है अगर इंटरनेट से कनेक्ट है तो दोस्तों ऑटोमेटिक ही Online अपग्रेड हो जाएगा। अभी मेरा जो टीवी है इंटरनेट से कनेक्ट नहीं है तो आपको यहाँ एरर देखने को मिल रहा है। आप इस प्रकार से बहुत ही ईजिली इस तकाई कंपनी के टीवी को आप दोस्तों Online अपग्रेड कर सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह तकाई कंपनी का टीवी है। अगर आपको सेम फीचर वाला टीवी आपके पास है तो आप इस प्रकार से Online अपग्रेड कर सकते हैं।